कहानी का नाम चिड़िया और चालाक शेर। एक जंगल में एक चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही सुंदर थी और सभी जानवर उसकी खूबसूरती की तारीफ करते थे। एक दिन जंगल में एक चालाक शेर आया। शेर ने चिड़िया को देखा और सोचा, यह चिड़िया मेरे लिए एक स्वर्गीय भोजन हो सकती है। शेर ने चिड़िया के पास जाकर कहा, हे चिड़िया, मुझे भूख लगी है, क्या तुम मुझे थोड़ा सा भोजन दे सकती हो? चिड़िया ने शेर की चालाकी समझ ली और उसने कहा, जरा देर से आना, मैं तुम्हारे लिए भोजन तैयार करती हूँ। चिड़िया ने जल्दी से एक चिड़ी को पकड़कर उसे शेर के सामने रख दिया। शेर ने उसे खा लिया और खुश होकर चिड़िया की तारीफ करने लगा। इसके बाद शेर रोज चिड़िया के पास जाकर भोजन मांगने लगा। चिड़िया हर बार उसे कोई न कोई जालसाजी करके उसे भोजन देती और उसकी चालाकी को नाकाम कर देती। एक दिन शेर ने चिड़िया से पूछा, तुम कितनी चालाक हो, मुझे हर बार धोखा क्यों देती हो? चिड़िया ने हंसते हुए कहा, शेर भाई, मैंने तुम्हारी चालाकी को पहचान लिया था और इसलिए मैं हर बार तुम्हें जाल में फंसा देती थी। शेर ने चिड़िया की समझदारी की सराहना की और उससे माफी मांगी। दोनों फिर से दोस्त बन गए और उनकी दोस्ती जंगल में मशहूर हो गई। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी समस्या का सामना करते समय हमें चालाकी से नहीं, समझदारी से काम लेना चाहिए। कहानी कैसी लगी? अगर आपको और कहानियां सुनानी हो तो बताइए, मैं लिख सकता हूँ।